दोस्तों अगर आप भे विराज कोहली को महान बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर किजेगा दोस्तों सेमी फाइनल में पहुचने के लिए भारत के पास नीदरलेंड को हराने का एक बढ़ी आम मौका था लेकिन ऐसा किसी ने भी नहीं सोचा था कि ये चोटी सी कमसोर टीम टीम इंडिया को इतनी बड़ी टक कर देगी जहां नीदरलेंड के खिलाफ एक सास रोग देने वाले मैच में कैसे टीम इंडिया ने जीत दर्च की और रोहित के साथ विराज के बल्ले ने एक बार फिर से कैसे मचाया कोहरां वो तो सब हम आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है सूरी कुमार यादो और विराज कोहली में से खतरनाक बल्ले बास कौन है अपनी राए नीचे कॉमेंट में जरूर बताएए दोस्तों जैसा किसी ने सोचा भी नहीं था वैसा मुकाबला भारत और नीदरलेंड के बीच हुआ सांसे रोग देने वाले से मैच में नीदरलेंड की टीम ने हमें 165 रनों का लक्ष दिया बतादे बारिश के वज़े से मुकाबला केवल 15 ओवर का ही खेला गया जिसमें डेवान लाकॉक और बार्ड ने एच्छी बल एबाजी की जिसकी बदोलत नीदरलेंड्स ने हमारी टीम के सामने 165 रन बनाने में कामयाब रहा डेवान लाकॉक ने 53 रनों की शांदार पारी खेली वहीं 60 रन बनाकर बार्ड ने भी महफिल लूटी आखिर में जैन फ्राइलिंक ने कुछ अच्छे शॉट खेल कर अपनी टीम को एक बड़े लक्ष तक पहुँचा दिया भारत के तरफ से मोहमद शमी और भुनेश्वर कुमार ने दो दो विकेट लिये एक विकेट यूजवेंद र शेहल को भी मिला वहीं बाकी गेंदबाजों को निराशा हाथ लगी टीम इंडिया को जीत के लिए 15 ओवर में 165 रनों की दरकार थी लक्ष काफी बड़ा था ऐसे में कप्तान रोहित और केल राहुल से धमाकेदार शर्वात की उम्मिद थे आपको बता दे इन दोनों ही बल्लेबाजों ने आते ही आकरामक बल्लेबाजी करनी शुरू करती चार ओवर में टीम इंडिया का स्कोर 45 रनों के बार था ऐसा लग रहा था कि ये दोनों बल्लेबाज इस मुकाबले में पाक गेंद बाजों पर जरा भी तरस नहीं खाएंगे लेकिन चौते ही ओबर में भारत को तगडाल जटका लगा और केल राहूल नौगेदो का सामना करते हुए उन्हें सरन बना कर पवेलियन लोट गए उन्हें डेविड वैजी ने पवेलियन की राह दिखाई और अब मैदान पर आ गए थे किंग कोहली कप्तान रोहित के साथ मिलकर उन्होंने तीजी से भारत को लक्ष के तरफ बढ़ाना शुरू किया पर दोस्तों स्पिनरों के आगे दोनों ही बल्लेबास जूजते नज़र आए टिम प्रिंगले ने विराज कोहली को बाधे रखा था लेकिन तूफान को कोई कब तक रोक सकता है कोहली ने टिम प्रिंगले के तीसरे उबर में दो चक्के और एक चौका लगाते हुए जी बता दिया कि आखर का अर्किंग कौन है भारत दस ओवरों के बाद पच्चासी रणों तक पहुँच गया था लेकिन फिर अच्छी बल्लेबासी कर रहे विराज कोहली बास जे लीड़ा की गेंद पर कैच आउट हो गये हलांकि जाने से पहले उन्होंने 35 रणों की एक शांदार पारी खेली अब मैदान पर थे कप्तान रोहित शर्मा और सोरे कुमार यादो जेहां ये वही बल्लेबास है जिसने इस वक्त दुनिया भर के गेंद बास खौफ खाते हैं टेम इंडिया की जीत दिलाने की जिम्मेदारी इन दोनों बल्लेबासों के एक अंधो पर थी बता दे आखरी के चार ओबर में भारत को जीत के लिए साठ से भी जादा रनों की ज़रुरत थी जीत काफी मुश्किल लग रही थी क्यूंकि हर ओबर में तेरा से जादा रन बनाने थे ऐसे में दोनों ही बल्लेबासों को करिश्माई बल्लेबासी करनी थी पारी के 13 वे उबर में गेंदबाजी करने आये थे डेविट और उनको आड़े हाथों लेते हुए सोरिया ने एक नहीं दो नहीं बलके कुल तीन छक्के लगा दिये जेहां सोरिया ने डेविट के इस उबर में तीन छक्के जड़कर कुल 22 रन बटोरे यहां से प्रशंसकों को ये लगने लगा कि हाँ अब इस मुकाबले में जीम इंडिया जीत सकती है सोरिया ऐसी बल्लेबाजी कर रहे थे जैसा किसी ने सोचा तक नहीं था दोस्तों चार उबर में साच से जादर रन बनाना काफे मुश्किल काम है लेकिन इस काम को भी रोहित शर्मा और सोरिया ने दूफानी बल्लेबाजी से आसान कर दिया अब भारती टीम तेजी से लक्ष के तरफ अग्रसर हो रही थी दो ओवरों में ही इन दोनों ही बल्लेबाजों ने 40 रन बना दिये थे अब भारत को आखरी दो ओवर में जीत के लिए 25 रनों की दरकार थी लेकिन पारी के 15 ओवर में गेंदबाजी करने आये डैविड वैजी ने केवल 6 रन ही दिये जेहां इस ओवर में दोनों ही बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर पाए और भारत को आखरी ओवर में जीत के लिए 19 रन बनाने थे निग्दरलैंड्स के सबसे खतरनाक गेंदबाज लेड़े आखरी ओवर डालने के लिए आते हैं अब आखरी चार गेंदों में 11 रन रह गए लेकिन तीसरी गेंद पर लेड़े ने वापसी की और केवल एक रन दिया सोरी कुमार यादो स्ट्राइक पर आ गए और अब तीन गेंदों में बनाने थे 10 रन लेडे की चौती गेंद पर सोरी कुमार यादों ने एक्स्ट्रा कवर के उपर से शांदार जखका लगाया और अब दो गेंदों में चार रनों की जरूरत थी लेकिन लेडे ने वापसी की और एक खतरनाक बाउंसर डाली जस पर सोरी कुमार यादों कुछ खास नहीं कर रन बनाने थे स्ट्राइक पर थे सोरिया और प्रशंसकों कुमी थी की वो भारत को जीत दिला देंगे आपको बता दे एबी डिविलियर्स के अंदास में वेकेट के पीछे उन्होंने जखका लगाने का प्रयास किया लेकिन गेंद डेविट वैसे के हाथों में चली गी ल दोस्तों भारत और नीदरलेंड के बीच एक ऐसा ही सांस रोग दिने वाला मैच हो सकता है आपको बता दें ये मुकाबला 27 अक्टूबर के दिन खेला जाएगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है विराट को हली एक और तूफानी पारी खेल पाएंगे या नहीं हमें अप खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लिए हमारे योटूब चैनल को वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें